नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे एक बार फिर से। गाइस, आज हम आपके सामने रिव्यू करने वाले हैं Realme Narzo 70 Turbo 5G smartphone का। तो चलिए गाइस करते हैं स्टार्ट यार आज के वीडियो के देखते हैं दोस्तों कैसा कैसा ये स्मार्टफोन रहने वाला है। सो गाइस, सबसे पहले प्राइस की ही बात यहाँ पे कर लें तो गाइस प्राइस इसका रहने वाला है लगभग, इसमें गाइस आपको तीन चार वेरिएंट्स मिल जाएंगे अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ। तो गाइस जो सिक्स जी बी रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट है वो आपको गाइस लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये से इसकी स्टार्टिंग है, बिल्कुल इसका बेसिक वेरिएंट है। वहीं पे गाइस फिर आपको आठ एक सौ अट्ठाईस मिलेगा सोलह हज़ार सात सौ में। बारह जी बी रैम एंड दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज भी आपको इसमें दोस्तों मिल जाएगा, जो गाइस आपको उन्नीस हज़ार सात सौ का रहने वाला है। तो गाइस इस प्रकार के इसके Features, इसके गाइस प्राइस के कॉम्बिनेशन आपको मिलने वाले हैं with internal storage. Next case display की बात यहाँ पे करूँ मैं आपको, तो दोस्तों इसमें आपको 6.67 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाएगी। एंड जो गाइस डिस्प्ले आपकी ओलेड रहने वाली है। एंड जो दोस्तों इसका रिफ्रेश रेट है वो भी दोस्तों आपको 120 हर्ट्ज़ तक इसमें मिल जाएगा। तो गाइस काफ़ी अच्छी डिस्प्ले यहाँ पे रहने वाली है। प्लस जो दोस्तों इसकी पीक ब्राइटनेस है वो आपको 2000 निट्स तक की मिल जाएगी। तो गाइस वो भी काफ़ी सही लगा मुझे। नेक्स्ट केस कैमरा की बात यहाँ पे करूँ दोस्तों, आपको इसमें रियर में टू थ्री कैमरास मिल जाएंगे। मतलब जो आपका मेन कैमरा फिफ्टी एम पी का रहने वाला है, प्लस टू एम पी का दोस्तों आपका एक मैक्रो कैमरा मिलेगा आपको बैक की साइड में। फ्रंट कैमरा की दोस्तों यहाँ मैं बात करूँ आपको दोस्तों सिक्सटीन एम पी का फ्रंट कैमरा भी यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों कैमरास कुछ उतने बढ़िया नहीं है, बट हाँ डिसेंट कैमरास आप इसको बोल सकते हो। एक बजट स्मार्टफोन की तरह आप इसको अगर ट्रीट करें तो उतने कोई ऐसे मतलब बहुत मैं बोलूँ कि यार हाँ बड़े हाईलाइट होकर दिख रहे कि कैमरास काफ़ी सही हैं, तो उतना कुछ खास है नहीं। बारह तेरह हज़ार के फ़ोन में इसी तरह के हम कैमरास एक्सपेक्ट करते हैं, जबकि गाइस ये स्मार्टफोन फिर भी सोलह सत्रह हज़ार रुपये का है। <clears throat> नेक्स्ट केस बैटरी यहाँ पे आपको नॉर्मल भाई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाएगी with forty five watt super forty five watt fast charger के साथ। तो ये भी गाइस ओके ओके वाली बात है, कुछ इतना ऐसे बड़ा हाईलाइट करने वाली बात नहीं है कि ओ माई गॉड, ऐसा कुछ भी नहीं है, सिंपल। बाकी गेमिंग के लिए थोड़ा ही फ़ोन है ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं कि हाँ गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छा ही है। बाकी दोस्तों देखते हैं इसमें आपको प्रोसेसर कौन सा दे रहे हैं यार। दोस्तों Dimensity seven three double O आपको इसमें मिलता है, which comes with AnTuTu benchmark score of seven lakh fifty thousand. तो गाइस एक डिसेंट परफॉर्मेंस आपको इसमें मिलेगी गेमिंग के लिए। वैसे हमारे पास गाइस और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं इस सेगमेंट में, बट अभी हम फ़िलहाल इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो गाइस इसमें आपको डायमेंसिटी सेवन थ्री ओ ओ सात हज़ार तीन सौ एनर्जी परफॉर्मेंस का फास्टेस्ट चिपसेट मिल रहा है। नेक्स्ट केस अदर Features की बात यहाँ पे करूँ आपको एंड्रॉयड 14 का सपोर्ट इसमें मिल जाएगा। Realme U I five point O रहने वाला है, फाइव जी दोस्तों आपका फ़ोन रहने वाला है। Obviously I P sixty five dust and water resistance भी इसकी प्रॉपर्टीज़ होने वाली हैं। एंड गाइस कमाल की बात है कि इसमें आपको ऑडियो जैक भी मिल रहा है तीन पॉइंट पाँच एम एम का, प्लस इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दोस्तों इसका रहने वाला है क्योंकि आपकी डिस्प्ले ओलेड है। एंड गाइस गेमिंग का इन्होंने मैं मैं आपको बता रहा कि गेमिंग के लिए ज़्यादा प्रमोशन कर रहे हैं अपने स्मार्टफोन की। आ, तो गाइज़ गेमिंग में आपको यहाँ पे stainless steel vapour cooling system भी इसमें दोस्तों मिल रहा है, तो काफ़ी सही Features स्मार्टफोन के आपको दोस्तों मिल जाएंगे। बाकी गाइज़ यार यही सब Features हैं वैसे, है ना, और भी हमारे पास काफ़ी ऑप्शन हैं, उनको भी डिस्कस करूंगा आने वाली वीडियोस में। फिलहाल गाइज़ आज की वीडियो में इतना ही। I hope कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें यार, नए हो तो सब्सक्राइब करो यार। एंड अगर आपका गाइज़ कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा। Thank you so much for watching the video guys, love you all. And आप गाइज़ हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much.